जय हिंद। आज हम चर्चा करने वाले हैं कि जो हमारा एक्सपेक्टेड कट ऑफ और ऑब्वियस सी बात है जो safe score SSC phase 12 के बारे में होगा वो आखिर क्या हो सकता है। ये हम दो दिन की परीक्षा के अराउंड जो निष्कर्ष निकल के आया है हम उसके अराउंड ही कहने वाले हैं। ऑब्वियस सी बात है जो 20 तारीख और 21 तारीख को जो आज परीक्षा हुई उसी के हिसाब से मैं कहने वाला हूँ, उसी के हिसाब से मैं वीडियो बना रहा हूँ। आगे की परीक्षा में हो सकता है कि थोड़ा हेर फेर हो। सबसे पहले तो एक बहुत बड़ा है कि एसएससी के जो selection post के पेपर है वो इतनी दफा कभी नहीं हुए, इतने शिफ्ट में कभी नहीं हुए जितने शिफ्ट में इस बार गया। इस इसका मतलब इस बार नंबर ऑफ कैंडिडेट ज्यादा है, तो थोड़ा कंपटीशन होगा। और कंपटीशन के साथ साथ हम ये कह सकते हैं कि अभी तक मुझे पेपर में कुछ बहुत ज्यादा तो वैसा कुछ ट्विस्ट एंड टर्न देखने को नहीं मिला, लेकिन एक बात ये भी है कि तूफान के आने के पहले वाली शांति भी हम इसे कह सकते हैं। हो सकता है कि सीएचएसएल और सीजीएल के पेपर में काफी जब बहुत बड़ा गच्चा दे दे हमारा एसएससी बहुत हाई लेवल लेके चले जाए, तो ये भी हो सकता है, कोई बड़ी चीज नहीं है। लेकिन साथ ही साथ हम ये अवश्य कह सकते हैं कि इससे हमें एक चीज तो समझ में आ गई है कि अभी तक बातें नॉर्मल चल रही हैं, कुछ बहुत ज्यादा वेंडर के चेंज होने से कोई परिवर्तन नहीं आया है। चलिए बात करेंगे अगर मैथ्स की 25 नंबर, जीए 25 नंबर, इंग्लिश 25 नंबर, रीजनिंग सॉरी 25 मैथ्स 25 क्वेश्चन, जीए जीके 25 क्वेश्चन, इंग्लिश 25 क्वेश्चन, रीजनिंग 25 क्वेश्चन, सब 50-50 मार्क्स के होते हैं। टोटल 200 मार्क्स की आपकी परीक्षा होती है। अब अल्टीमेट इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए इसके ना एक मैट्रिकुलेशन होंगे, एक आपका ग्रेजुएशन और इंटर वाला होगा। इंटर ग्रेजुएशन का जो कट ऑफ होगा जो ऑलमोस्ट तो सेम जाएगा, लेकिन अगर मैं बात करूं मैट्रिकुलेशन वाले यानी कि टेंथ वाले कट ऑफ के बारे में, तो मुझे ऐसा लगता है कि जिन बच्चों ने, जो बच्चा जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है और जिसने 140 से 50 के बीच में स्कोर किया है, वो मैं लिख के देता हूं 110% वो सफल है, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन अब आगे भी पेपर होना बाकी है मेरे भाई, तो जिसने 150, 140, 150 अराउंड स्कोर मतलब किया, मतलब अपने आप को वो ले जाना है, तो मुझे ऐसा लगता है कि यार वो जो है कट ऑफ इसी के अराउंड घूम फिर के रह जाएगा और कोई ना कोई पोस्ट जो है बच्चे को मिल जाएगा, अपने आप को वो सेफ महसूस कर सकता है। साथ ही साथ ओबीसी वाला 135 से 40 लाता है, वो भी अपने आप को सेफ महसूस कर सकता है। एंड ईडब्ल्यूएस वाले 130 से 40, मुझे नहीं लगता है कि इन दोनों में बहुत ज्यादा अंतर होना चाहिए और ये कुछ कम ही रहेगा ओबीसी से, मुझे ऐसा लग रहा है फिलहाल के लिए। वैसे कि ग्रेजुएशन वाले में तो मैंने दोनों को सेम रखा है, एकदम दोनों को सेम रखा है, एग्जैक्ट ईडब्ल्यूएस और ओबीसी। देखिए हो सके एक आध दो नंबर, तीन नंबर, पांच नंबर का अंतर रहे तो अलग बात है। फिलहाल के लिए आप देखिए कि एससी एसटी में 110 से 120 और 120 से 130 मैंने ग्रेजुएशन और ट्वेल्थ वाले में रखा है। तो अगर आपका स्कोर कहीं ना कहीं यहाँ पे घूम फिर के आ रहा है तो आप कहीं ना कहीं अपने आप को एक सेफ स्कोर में रख सकते हैं। लेकिन हाँ, ये मैं एनालिसिस जो कर रहा हूँ वो ऑब्वियसली बात है एग्जैक्ट कोई नहीं है मेरे भाई, कहीं ना कहीं कहीं पांच दस नंबर का हेरफेर हर जगह रहता है, तो ये आप प्लस माइनस फाइव नंबर लेके ही चलिएगा, पहली बात। दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपने 140 150 के अराउंड पढ़ मतलब करना है तो आपके लिए वो काफी बढ़िया और काफी खूबसूरत है। और साथ ही साथ अगर आपने हमारे oliveboard के सुंदर और सुंदरता भरे कोर्स को अभी तक परचेज नहीं किया है तो अवश्य परचेज करें।
एक से एक कोर्स हमारे लिए है। और साथ ही साथ आपसे मैं ये भी कहना चाहूंगा, जितनी भी हमारी क्लासेस चल रही हैं वो सारी क्लासेस से ही क्वेश्चन आपके पेपर में आ रहे हैं। दोपहर तीन बजे मेरी क्लास होती है इसी चैनल पे, ऑब्वियसली बात है, जिसमें मैं मैथ्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूँ, साथ ही साथ लाइव मॉक टेस्ट भी करा रहा हूँ। अवश्य से अवश्य ज्वाइन करें अपने कॉन्सेप्ट को और सुधारने के लिए। Thank you very much.